हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel I am fitter पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं workshopcalculationandscience की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो इसके जो टॉप तीस क्वेश्चन हैं दोस्तों, उनको आज की वीडियो में हम करेंगे। इसके बाद अगली वीडियो जो है इसकी, उसमें हम वापस से तीस क्वेश्चन इसके करेंगे। और जो तीस क्वेश्चन हैं दोस्तों, सारे हम जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करेंगे। ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे आप लोगों के लिए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोज़ को लाइक किया कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आइए शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, पूछा गया है इनमें से अधातु कौन सी है। ऑप्शन ए आपको दिया है पारा, ऑप्शन बी दिया है ग्रेफाइट, ऑप्शन सी दिया है पीतल और ऑप्शन डी जो आपको दिया है वो दिया है लोहा। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी यानी कि ग्रेफाइट जो है वो आपके यहाँ पर अधातु है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पूछा गया है इनमें से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है। ऑप्शन ए आपको दिया है पीतल धातु, ऑप्शन बी दिया है ब्रॉन्ज धातु, ऑप्शन सी दिया है जिंक और ऑप्शन डी दिया है आपको लोह धातु। तो यहाँ आपका पहला नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, यहाँ पर आपका चौथा ऑप्शन राइट हो जाता है, लोह धातु राइट आंसर हो जाता है, यानी कि ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, पूछा गया है उस धातु का नाम क्या है जिसमें लोहा नहीं होता है। तो ऑप्शन ए आपको दिया है लोह धातु, ऑप्शन बी अलोह धातु, ऑप्शन सी कुचालक धातु और ऑप्शन डी सुचालक धातु। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो पहला नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी यानी कि अलोह धातु आपका राइट आंसर हो जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा गुणधर्म धातु का यांत्रिक गुण है। ऑप्शन ए आपको दिया है गलनीयता, ऑप्शन बी दिया है तन्यता, ऑप्शन सी आपको दिया है संक्षारण और ऑप्शन डी दिया है संरचना यानी कि स्ट्रक्चर। तो यहाँ आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका पहला नहीं, तीसरा नहीं और चौथा नहीं, ऑप्शन बी यानी कि तन्यता आपका राइट आंसर हो जाता है। ऑप्शन बी डक्टिलिटी आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है इनमें से भंगुर धातु कौन सी है। आपको ऑप्शन दिया है कच्चा लोहा, इस्पात, नरम इस्पात और मिश्र धातु। तो यहाँ आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन ए यानी कि कच्चा लोहा, कास्ट आयरन आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। यह एक भंगुर धातु है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए पूछा गया है धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करती है। ऑप्शन ए आपको दिया है तन्यता, ऑप्शन बी आघातवर्धनीयता, ऑप्शन सी कठोरता और ऑप्शन डी चिमड़पन। तो यहाँ आपका जो राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, दूसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी यानी कि हार्डनेस कठोरता आपका राइट आंसर हो जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, धातु की कौन सा गुण बिना फ्रैक्चर के स्थायी विरूपण के गठन में सक्षम होता है? कौन सा गुण है? ऑप्शन ए आपको दिया है प्रत्यास्थता, ऑप्शन बी दिया है सुगठता और ऑप्शन सी दिया है तन्यता, ऑप्शन डी दिया है भंगुरता। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी सुगठता, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है धातु की कौन सा गुण बल लगाने पर विरूपित तथा बल हटाने पर वापस अपने पूर्वावस्था में आने की क्षमता रखता है। जब बल लगाया तो विरूपित हो जाता है और बल हटाने पर जो है वो वापस अपनी आकृति में आने की कोशिश करता है, तो वो धातु का कौन सा गुण यहाँ पर आपका कहलाता है। तो यहाँ आपका ऑप्शन आपको दिया है आघातवर्धनीयता, दृढ़ता, प्रत्यास्थता और सुगठता। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, दूसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी यानी कि प्रत्यास्थता एलास्टिसिटी आपका वो गुण कहलाता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है इनमें से धातु की कौन सी गुण जिससे धातु को गर्म करके पिघल जाती है, ठीक है, कौन सा गुण है जिसमें धातु गर्म होने के बाद पिघल जाती है? ऑप्शन ए दिया है चालकता, ऑप्शन बी आघातवर्धनीयता, ऑप्शन सी गलनीयता और ऑप्शन डी दिया है आपको दृढ़ता। तो यहाँ आपका पहला नहीं, दूसरा नहीं, चौथा नहीं, गलनीयता फ्यूजिबिलिटी, ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है इनमें से किस मिश्र धातु का उपयोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट में किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, और इस बार भी गारंटी से ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। ऑप्शन ए आपको दिया है कोबाल्ट, ऑप्शन बी दिया है वेनेडियम, ऑप्शन सी टंगस्टन और ऑप्शन डी दिया है आपको सिलिकॉन। तो यहाँ आपका जो राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, दूसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन सी टंगस्टन आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि पीतल में कौन कौन सी मिश्र धातुएँ होती हैं। ऑप्शन ए दिया है तांबा और एल्यूमिनियम, ऑप्शन बी तांबा और सीसा, ऑप्शन सी तांबा और जस्ता और ऑप्शन डी दिया है तांबा और टिन। तो दोस्तों इसको याद रखने की जो है एक ट्रिक भी है, यहाँ पर आपका पहला नहीं, दूसरा नहीं और चौथा नहीं, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाता है तांबा और जस्ता। तो इसको हम पिताजी से भी याद रखते हैं, पिताजी यानी कि पीतल और ता यानी तांबा और ज, जी यानी जस्ता। तो पिताजी से इसको याद रखने का एक बहुत ही सिंपल ट्रिक है, ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है इनमें से कौन सा ढलवा लोहा की वेल्डिंग नहीं किया जा सकता। तो ऑप्शन ए आपको दिया है दूसरा ढलवा लोहा यानी grey cast iron, option B सफ़ेद ढलवा लोहा, ऑप्शन सी पिटवा ढलवा लोहा और ऑप्शन डी गांठदार ढलवा लोहा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी सफ़ेद ढलवा लोहा आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है, ऑप्शन बी याद रखिएगा। अगला है पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, लौह अयस्क से पिग आयरन बनाने के लिए, देखिए लौह अयस्क से पिग आयरन बनाने के लिए किस भट्टी का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए दिया है हल्के स्टील बैटरी, ऑप्शन बी दिया है इलेक्ट्रिक भट्टी, ऑप्शन सी दिया है ब्लास्ट फर्नेस, ऑप्शन डी दिया है कपोला। तो यहाँ पर आपका पहला नहीं, दूसरा नहीं और चौथा नहीं, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है ब्लास्ट फर्नेस, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाता है। लौह अयस्क से पिग आयरन बनाने के लिए जो है ब्लास्ट फर्नेस का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है, ढलवा लोहा बनाने के लिए किस भट्टी का उपयोग किया जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ढलवा लोहा बनाने के लिए किस भट्टी का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता है पहला, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं और चौथा नहीं, ऑप्शन ए यानी कि कपोला भट्टी आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, पूछा गया है निम्न कार्बन स्टील का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन ए दिया है आ, कम मिश्र धातु इस्पात यानी कि low alloy steel, option B high alloy steel, option C high speed steel और ऑप्शन डी माइल्ड स्टील। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है आपका पहला नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, ऑप्शन डी माइल्ड स्टील आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, पूछा गया है मध्यम कार्बन स्टील में कार्बन का प्रतिशत कितना है? ऑप्शन ए दिया है जीरो पॉइंट जीरो पाँच से जीरो पॉइंट एक पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी जीरो पॉइंट एक पाँच से जीरो पॉइंट दो पाँच प्रतिशत, ऑप्शन सी जीरो पॉइंट दो पाँच से जीरो पॉइंट एक पाँच प्रतिशत और ऑप्शन डी आपको दिया है जीरो पॉइंट जीरो पाँच से एक पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता है पहला नहीं, दूसरा नहीं और चौथा नहीं, ऑप्शन सी यानी कि जीरो पॉइंट दो पाँच प्रतिशत से जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है निम्न कार्बन स्टील में कार्बन कितना प्रतिशत होता है? तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है पहला नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन बी यानी कि जीरो पॉइंट एक पाँच प्रतिशत से जीरो पॉइंट दो पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है उच्च कार्बन स्टील में कार्बन कितना प्रतिशत होता है? देखिए पूछा है हाई कार्बन स्टील में, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है। हाई कार्बन स्टील में जो कार्बन प्रतिशत होता है वो होता है पहला नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, ऑप्शन डी जीरो पॉइंट पाँच जीरो प्रतिशत से एक पॉइंट पाँच जीरो प्रतिशत, ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है एल्यूमिनियम का अयस्क क्या है? Option A haematite, option B malachite, option C bauxite और ऑप्शन डी लेमोनाइट। तो यहाँ पर जो एल्यूमिनियम का अयस्क है वो है पहला नहीं, दूसरा नहीं और चौथा नहीं, ऑप्शन सी यानी कि बॉक्साइट आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। ऑप्शन सी बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। अगला क्वेश्चन पूछा है धातु का वह गुण जिससे धातु को बिना टूटे तार के रूप में खींचा जा सकता है। तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसको सीधा मैं आपको बता देता हूँ। वो गुण धातु का कहलाता है डक्टिलिटी यानी कि तन्यता। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कुचालक है? ऑप्शन ए तांबा, आपको पता है ये तो चालक है ही। ऑप्शन बी एल्यूमिनियम, ये भी है। ऑप्शन सी चांदी, ये भी है। ऑप्शन डी मीका माइका, ये गलत आंसर है, ये चालक, ये कुचालक है, ये चालक नहीं है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 51 का आपका ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है, स्विच बनाने के लिए किस कुचालक सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए आपको दिया है पेसिलिन, ऑप्शन बी दिया है पीवीसी, ऑप्शन सी दिया है बेकलाइट और ऑप्शन डी दिया है इबोनाइट। तो आपका स्विच बनाने के लिए जो है दोस्तों किसका प्रयोग करते हैं? यहाँ पर पहला नहीं, दूसरा नहीं, चौथा नहीं, बेकेलाइट का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ से हो जाता है। अगला गुण पूछा है, प्रतिरोधक का वह गुण क्या है जो उच्च वोल्टेज के आने पर टूट जाना चाहिए या पंक्चर हो जाना चाहिए? ऑप्शन ए दिया है परावैद्युत, ऑप्शन बी दिया है विशिष्ट प्रतिरोध, ऑप्शन सी दिया है यांत्रिक सामर्थ्य और ऑप्शन डी दिया है गैर अवशोषण। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन ए परावैद्युत यानी di electric strength, option A आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा है, किस मिश्र इस्पात का उपयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए सिलिकॉन इस्पात और ऑप्शन बी मैग्नीज इस्पात। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। हम देख लेते हैं हम्म, क्या है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपको दिया है इनवार इस्पात और ऑप्शन डी दिया है वेनेडियम। तो इसका राइट आंसर हो जाता है इनवार इस्पात, ऑप्शन सी, जो कि महंगे उपकरण बनाने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। और अगला और आज का लास्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है रेती और कोल्ड छेनी बनाने के लिए किस स्टील का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों फाइल, ठीक है, और कोल्ड चीजल बनाने के लिए option A low carbon steel, option B medium carbon steel, option C high carbon steel, option D stainless steel. तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है पहला नहीं, दूसरा नहीं, चौथा नहीं, ऑप्शन सी उच्च कार्बन स्टील यानी कि high carbon steel right answer हो जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक किया कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।